Sony ZV-E10 को बहुत लोग ऐसा मानते हैं कि इसमें उतना अच्छा stabilization नहीं है बट यह जो आप sample देख रहे हैं यह दोनों इसी camera से suit किया गया है Left side वाला में आपको stabilization अच्छा नहीं देखने के लिए मिल रहा होगा बट Right side वाला में आपको मिल रहा होगा तो यह कैसे हुआ है इसी के बारे में बात करेंगे Sony के एक software है Sony Catalyst Browser इसी से यह होता है तो कैसे करना है चलिए शुरू करते हैं तो सबसे पहले आपको Google में आ जाना है Google में आने के बाद आपको search करना है Sony Catalyst Browser Software सबसे पहला वाला website को open करना है जैसे website open हो जाएगा तो यहां पर आपको download का options मिल जाएगा आप जब उस पर click करेंगे तो आप इसमें पुराना वाला वी के लिए accept करवाएगा उसके बाद यहां से आपको बहुत सरा डिटियल्स देना परेगा जो कि आप देख सकते हैं जैसे कि नाम है इमेल आइडी है पासवर्ड है एक छोटा सा रेजिस्ट्रेशन आप कहा सकते है तो इसको आप रेजिस्टर करेंगे तो एक मेल पर जो है लिं आपना रहता है यहां पर और उसके बाद यह आपका रेजिस्ट्रेशन सक्सेस्फूल हो जाएगा उसके बाद इस सॉफ्टर का इस्तमाल आप काफी असानी से कर सकते हैं तो यहां पर जैसे हमने सॉफ्टर को ओपन किया था तो सबसे पहले इसमें जो भी आपका डेटा र अपने वीडियो को बहुत अच्छा से स्टैबल स्टैबलेजेशन आप कर सकते हैं तो यह 4K का वीडियो है तो मेरा जो लैप्टॉप है वह कोर आई 3 4G वी रैम बाला है तो यह उतना ज्यादा बरदास नहीं कर पाता है तो फोर के का जो वीडियो है इसमें हम रेंडिंग यह इसटी है और यह जो सिंबल आप देख रहे हैं यहाँ पर यह एक्टिव स्टैबलेजेशन का सिंबल है तो अगर आप सब्लेजेशन वीडियो में ओण करके नहीं रिकॉर्डिंग करेंगे आप उस वीडियो को यहां से इस्टेबल नहीं कर सकते हैं तो उसके लिए राइट साइड प्रेस करना है मास पे, स्टेबल किलिप पे आपको क्लिख करना है। और उसके बाद में आपको यहाँ पे ऐनलाइज वलापे क्लिक करना है। तो देखिए इसमें थोरा सा क्रोपिंग करेंगे तभी जाके काफी अच्छा इस्टेबल देखने के लिए मिलता है लेकिन पहला जो वीडियो हम आपको दिखाएंगे कि 100% अगर हम करते हैं तो यहां पर रिजल्ट में क्या देखने के लिए मिलता है यहां पर हम आपको यह पताना चाहते है कि अगर आप 100% पर रखेंगे तो यहां पर कितना जाद यह इस्टेबल कर पाता है तो आपको कुछ नहीं करना है यह उपर जो देख रहे अप्रोड वाला बटन इस पर आपको क्लिक करना है यानि यह एक्सपोर्ट होता है फिर यहां नीचे के साइज में अच्छा क्वालिटी का वीडियो नहीं आ रहा है तो इसका आप इस्तमाल कर सकते हैं लेकिन इसमें एक चीज़ हम आपको बता दे यह काफी समय लगाता है तो हो सकता है कि मेरा कॉम्पेटर उतना पावर्फूल नहीं है ग्राफिस कार्ड नहीं है चार जीवे रैम है आई इस वीडियो में हमने एक चीज़ नोटिस किया था कि बहुत ज्यादा एस्टेबल यह नहीं कर पाया है क्योंकि हमने पूरा हंडेट पर हंडेट परसंट कर दिया लेकिन फिर भी यहां पर स्टेबल है और यह जो वीडियो देख रहे है तो दस परसंट वाला वीडियो और इसमें 90% यानि 10% क्रोप पे भी हमने ट्राई किया है उसके बाद इसमें हम 15% क्रोप पे भी ट्राई करके देखे थे फिर 20% भी ट्राई करके देखे थे और लास्ट का जो एक फूटेज आप देखेंगे उसमें हमने 50% क्रोप करके दिखाया है तो जितना जादा आप क करेंगे तो आपको भी एक हैविट हो जाएगा कि जैसे कि आपको कितना रिकॉर्डिंग करना है कितना फ्रेम में रिकॉर्डिंग करेंगे तो यहां आपके 10% को रॉपिंग होकर के एक काफी इस्टैबलेजेशन वाला आपको भूटेश देखने के लिए मिलेगा तो देखि को यूज करने के बाद में जो है अपना वीडियो को काफी इस्टैबल कर सकते हैं तो देखिए इसमें एक ही जो प्रोब्लम मुझे सबसे बड़ा प्रोब्लम लगा है कि रेंडरिंग करते समय यानि एक्सपोर्टिंग करते समय थोड़ा समय लगता है तो पावर्फुल ज आप करके नहीं रखेंगे उस वीडियो को आप इस्टेबल नहीं कर सकते इसमें वह आता ही नहीं है तो यह ध्यान रखे कि जिस वीडियो को आपको इस्टैबलेशन करना है यहां प्यांके इस्टेबल करना है तो एक्टिव करके रखना होगा तो यही था इस वीडियो में वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा हमारे चैनल टेक्सिंपल को सस्क्राइब कर दीजिएगा मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए अलविदा और यहां पर इंडियन एलेक्रिसिटी फिर्क्वेंसे की हिजाप से इसमें आपको 25 फ्रेम पर सेकेंड और 50 फ्रेम पर सेकेंड की हिसाप से इसमें रिगोडिंग करने का उप्समस मिलता है आप अगर इसमें चाहेंगे तो उसको 60 फ्रेम पर सेकेंड 30 फ्रेम पर सेकेंड 120 फ्रेम पर सेकेंड कर सकते हैं लेकिन यह जो वीडियो है 60 के बतले में 50 है मतलब इंडियन एलेक्रिसिटी फ्रेक्वेंसे की हिसाप से तो 50 फ्रेम पर सेकेंड की हिसाप से अगर प्रेजेशन देखने के लिए मिल जाता है